ये एक अफ्रीकन ग्रे का बच्चा है। बचपन में ये कुछ इस तरीके का दिखता था और उससे ठीक 28 डेज़ बाद ये कुछ इस तरीके का दिखता है। और आज से लगभग 40-45 डेज़ के बाद ये मेरे इस बड़े अफ्रीकन ग्रे की तरह लगने लगेगा। ये बहुत ही काम और फ्रेंडली है और अक्सर जब मैं इसके कान के पास इस तरीके से स्क्रैच करता हूँ तो ये मेरे हाथों के अंदर ही सो जाता है। ये भूखा लग रहा है और अब इसका पेट देखिए कितना खाली है। चलिए अब इसको फीड कराते हैं। मैं इसे हर आठ घंटे में इसी तरीके से फीड कराता हूँ। अब खाना खाने के बाद देखिए इसका पेट किस तरीके से भर गया है। अपना खाना खा के ये बच्चा तो आराम से सो गया है। अब मैं भी आप लोग से अगली वीडियो में मिलता हूँ।